नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज आशिमा महाजन हिंदी लर्निंग चैनल पर लेकर आई है भाषा सेतु क्लास एट का चैप्टर नंबर सेवन कलिंग विजय का part two. Part one already upload हो चुका है, आज पार्ट टू अपलोड करने जा रही हूँ। पार्ट वन में अभी तक आपने आपने क्या पढ़ा कि ये जो एकांकी हम पढ़ रहे हैं कलिंग विजय, इसमें कलिंग युद्ध की प्रसिद्ध ऐतिहासिक घटना के बारे में पढ़ा, जिसमें आपने अशोक सम्राट के बारे में, रेखा के बारे में, नंदिनी, गायिका, इन सब के बारे में कुछ ना कुछ अभी तक पढ़ा है। यानी कि गायिका एक कहानी के ज़रिए एक गीत का रूप देकर सम्राट अशोक को एक तरह से याद दिला रही है कि किस प्रकार उन्होंने इतना नरसंहार जो है वो किया है। तो आइए पेज 48 से पढ़ते हैं। रेखा, बौद्धों की दुर्बल नीति, कमजोर नीति और किसी और को समझाना, गायिका सम्राट को परामर्श देना तुम्हारा काम नहीं है। तो रेखा कह रही है कि जो भी बौद्ध लोगों की कमज़ोर नीति के बारे में बता रही हो या सम्राट को तुम कोई परामर्श दे रही हो, तो ये काम तुम्हारा नहीं है। परामर्श देना, किसी को सलाह देना, ये तुम्हारा काम नहीं है, ये काम तुम हमारे लिए छोड़ दो। अशोक कह रहा है कहे जाओ गायिका। अशोक की आंखें खुल रही हैं, तो अशोक को पता चल रहा है उस कहानी के ज़रिए, उस गीत के ज़रिए कि ये तो सच ही कह रही है। तो वो बोल रहा कि तुम कहो। रेखा कह रही है ये क्या कह रही है सम्राट, ये तुच्छ भिखारनी की बातों में पढ़कर, मतलब ये थोड़ी वर्थलेस इंसान है बिल्कुल ही, इसकी बातों में आ गए हो आप। रेखा, ये क्या कर रहे हैं सम्राट, ये तुच्छ भिखारनी की बातों में पढ़कर। गायिका कह रही है सम्राट आपकी जीत ही में आपकी रब से, आपकी सबसे भारी हार है। यानी कि आप जीत तो गए, लेकिन सबसे भारी हार भी आपकी यही है, क्योंकि सिर्फ आपको युद्ध ही नहीं जीतना होता, लोगों का दिल भी जीतना होता है। आपने कलिंग की धरती को जीता है, उसकी आत्मा को नहीं। रेखा कह रही है आत्मा को जीतना ऋषियों का काम है, जिसके पास भुजाओं का बल है, भुजबल है, वह मर सकते हैं और मार भी सकते हैं। ओके। गायिका, भुजबल, सम्राट ने किस भुजबल का प्रयोग किया था? उन हजार सैनिकों का ही तो जिन्हें आप पाटलिपुत्र से लाए थे। उनसे पूछिए क्या इस हत्या को वो जी से चाहते थे, यानी कि वो हत्या करना चाहते थे, जरा उन सैनिकों को बुला के पूछिए। रेखा, चाहना और सोचना सैनिकों का कर्तव्य नहीं है, उनका तो कर्तव्य है मरना और मारना, यानी कि राजा आदेश देंगे वो वैसे ही काम करेंगे। गायिका कह रही है एक बात रह गई कुमारी, भूल जाना, भूल जाना कि शत्रु के भी एक एक नन्ना सा प्यारा गाँव है। जिस शत्रुओं को तुमने मारा है उनका भी कोई घर है, कोई गांव है। स्वप्न सी मधुर स्त्री है, उनकी भी कोई संगनी है। गुलाब सा कोमल बच्चा है, कोई उनका कोमल बच्चा है। लेकिन सम्राट आपके सैनिकों के भी तो हृदय में प्यार है। धनुष खींचते समय क्या वह प्यार उमड़ेगा नहीं? अपने शत्रु पर हाथ चलाते समय क्या उसका हृदय दुखेगा नहीं? कितना भयानक विचार है ये, मतलब मरते मारते समय ये मरना मारना कोई अच्छा काम थोड़ी है, अहिंसा सॉरी हिंसा कोई अच्छा काम थोड़ी है। अशोक कह रहा है अत्यंत करुण स्वर में, बड़ा दुखी होकर, मेरा दिल तो नहीं दुखता गायिका। रेखा कह रही है आपको हो क्या गया है, ये दुर्बलता एक सम्राट को शोभा नहीं देती। गायिका कह रही है, कुमारी, क्या सम्राट मनुष्य नहीं होते? वो आँखें खोल रही है सम्राट की। रेखा कह रही है, मनुष्यता के माने कायरता नहीं है। अशोक साहसी हैं, वीर हैं। अशोक कह रहा है, रेखा, मैं साहसी हूँ, इसीलिए मेरा दिल दूसरों के लिए ना दुखेगा। साहस ये थोड़ा होता है। रेखा कह रही है, सम्राट, गायिका, दुखेगा क्यों नहीं? सम्राट, आपका दिल भी दुखेगा। हिमालय के पाषाण हृदय में से शीतल नदियाँ बह निकलती हैं, यानी कि हिमालय का पत्थर सा हृदय होता है, जिनमें से ठंडी ठंडी नदियाँ भी निकलती हैं। तो रेखा कह रही, गायिका, मैं जानना चाहती हूँ कि तुम किस अधिकार से आर्यवर्त के सम्राट को उपदेश देने आई हो। आखिर तुम हो कौन भाई जो आर्यवर्त के सम्राट को ऐसे लेक्चर दे रही हो? गायिका कह रही, अधिकार? मेरा तो वही मनुष्यता का अधिकार है, मेरा तो वही एक संदेश है। रेखा कह रही, क्या? गायिका कह रही, प्रत्येक शब्द पर जोर देते हुए मनुष्य दूसरों को मारने के लिए पैदा नहीं हुआ, दूसरों के लिए जीने के लिए पैदा हुआ, यानी कि हित करने के लिए। अशोक कह रहा, थोड़ी देर सबके चुप रहने के बाद, सुनती हो रेखा? मंद स्वर में, मैं तो अब तक अपने लिए जीता रहा, बिल्कुल अपने लिए। रेखा कह रही, जो अपने लिए जी सकते हैं वही दूसरों का पालन कर सकते हैं। गायिका कह रही, तुम भूल रही हो कुमारी, जो अपने लिए जीते हैं वो दूसरों का पालन कभी नहीं कर सकते, केवल दूसरों की दया के पात्र हो सकते हैं। दूसरों का पालन कैसे करेंगे जब मारी दोगे आप? अशोक कह रहा, दया? गायिका कह रही, हाँ सम्राट, आप दया पात्र हैं, एक भिखारी से भी ज्यादा। जानते हैं क्यों? क्योंकि आपको कोई प्यार नहीं करता, आप अकेले हैं। रेखा कह रही, बस गायिका, मूर्खता की भी कोई सीमा होती है और सहनशीलता की भी। अशोक कह रहा, अपने आप दोहराता हुआ अशोक रिपीट कर रहा है, मुझे कोई प्यार नहीं करता, मैं अकेला हूँ। क्या ये सच है गायिका? गायिका कह रही है, बिल्कुल सच, आपको कौन प्यार करता है, आप तो आकांक्षा के पुजारी हैं, इच्छा के। पतझड़ के पेड़ की तरह बिल्कुल अकेले हैं आप, पत्ते भी जिनका साथ नहीं देते। रेखा कह रही, हम्म, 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 कैसी विचित्र बात है, भारतवर्ष के सम्राट अकेले हैं, उन्हें कोई प्यार नहीं करता, कैसी अनोखी बात है। सहसा गंभीर होकर, लेकिन उनकी करोड़ों करोड़ों प्रजा क्या मर गई है? गायिका कह रही, प्रजा उन्हें प्यार नहीं करती, उनसे डरती है। अशोक स्वप्न से, प्रजा प्रजा मुझसे डरती है। रेखा कह रही, गायिका की ओर कदम बढ़ाकर, और उनके विश्वस्त मंत्री और सेनापति? गायिका, जो केवल आज्ञा मानना और सलाह देना जानते हैं, वे अशोक को प्यार करेंगे। अशोक करुण स्वर में, रेखा। रेखा कह रही है, जो अब गायिका के ठीक पीछे पहुँच गई है, उसे घूरते हुए, और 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 मैं गायिका, तुम? रेखा, हाँ मैं उद्दंड नारी, बताओ क्या मैं भी सम्राट को प्यार नहीं करती? बताओ बताओ। अशोक, रेखा रेखा, मैं तो तुम्हें प्यार करता हूँ, मैं तो तुम्हें प्यार करता हूँ। गायिका, लेकिन सम्राट कुमारी रेखा आपको प्यार नहीं करती। अशोक, क्या? रेखा, झूठ झूठ, बिल्कुल झूठ। पीछे हट जाती है, मानो धक्का लगा हो, मतलब सच्चाई सामने आ गई ना गायिका के मुख से।
गायिका, कुमारी रेखा, गुस्सा करना व्यर्थ है, मैं सब कुछ जानती हूँ, सब कुछ। अशोक, क्या जानती हो तुम गायिका? रेखा का प्यार मेरी एकमात्र निधि है, खजाना है, उसे तुम मुझसे ना छीनो। यानी कि एक लास्ट उम्मीद यही है, एक लास्ट खजाना यही है। रेखा कह रही है आप उससे भीख मांग रहे हैं सम्राट। अशोक कह रहा है मुझे कुछ नहीं सूझ पड़ रहा है, मुझे कुछ समझ ही नहीं आ रहा। रेखा, जैसे रास्ता भूल गया हूँ। गायिका, गायिका बताओ ना क्या जानती हो तुम? गायिका कह रही है तो सुनिए सम्राट, मैं जानती हूँ कुमारी रेखा की केवल एक लालसा है, यानी कि एक ही लालच है, एक अभिलाषा, भारत की सम्राज्ञी बनना, यानी कि राजकुमारी बनना भारत की, और उसके लिए केवल एक साधन है, एक आपके प्रेम की विजय। आपका प्रेम पालूंगी तो अपने आप सम्राज्ञी बन जाऊंगी, इस सम्राट तो आप हैं ही हैं। रेखा, सुन रहे हैं सम्राट इस पागल औरत का प्रलाप, यानी कि इस पागल औरत के बारे में आप सुन रहे हैं, इसका प्रलाप, इसकी व्यथा सुनाने का तरीका देखिए, वार्तालाप सुनिए इसकी, क्या कह रही है ये। अशोक कह रहा है रेखा, उठते हुए, रेखा रेखा, ओ भिक्षुनी, ये तुमने क्या किया? इससे तो अच्छा यही था कि तुम मुझे अपने झूठे स्वप्न में रहने देती। गायिका, आपका स्वप्न आपको फिर मिल सकता है। अशोक, वह मेरे प्रेम का स्वप्न था भिक्षुनी, तुम ही ने कहा था मैं अकेला हूँ, हाँ मैं अकेला हूँ, अब मेरे प्यार का एकमात्र केंद्र तुमने छीन लिया। मैं भारतवर्ष का सम्राट कितना दयनीय हूँ, लोग कितनी दया कर रहे हैं मेरे ऊपर। गायिका, सम्राट इधर देखिए, आज आपके बंधन टूट गए। अशोक, प्रेम के बंधन? गायिका, नहीं, घृणा के बंधन, लालसा के बंधन, किसी को आ, किसी को नफरत करने के बंधन टूट गए, लालच के बंधन टूट गए। अशोक कह रहा है परंतु मेरी लालसा अमर है, मेरा लालच कभी नहीं मर सकता। गायिका कह रही उसे अमर ही रहने दीजिए, आपकी लालसा अमर रहेगी तो आपका प्रेम भी अमर रहेगा। आज आपसे संसार इन दोनों की भीख मांगता है। अशोक, ये क्या कह रही हो भिक्षुणी? गायिका, सम्राट आपके टूटे हुए स्वप्न के खंडरों में आज मैं एक नया स्वप्न देख रही हूँ, नए जीवन का स्वप्न, यानी कि एक नया जीवन देख रही हूँ, एक नया जोश देख रही हूँ, एक नई दुनिया देख रही हूँ। सिर्फ कहाँ? आपके टूटे हुए सपनों के खंडर में। अशोक, परंतु देवी मेरी दुनिया तो उजड़ चुकी है। गायिका, वह तो संकीर्ण छोटी सी स्वार्थपूर्ण दुनिया थी, लेकिन एक और भी तो दुनिया है सम्राट, उन जगमगाते हुए तारों की हंसती हुई नदियों की दुनिया। यह पृथ्वी कितनी सुंदर है, कितनी सुहावनी सम्राट, लेकिन आज आज इस मनोरम जगती तल पर एक पिशाच घूम रहा है, एक प्रेत, भूत प्रेत। अशोक, पिशाच? गायिका, हाँ, युद्ध का पिशाच, नर हत्या का पिशाच। सम्राट, इस सुंदर समाज में आज अकेला मनुष्य असुंदर है, यानी कि इस संसार में अगर कोई सुंदर नहीं है तो वो है मनुष्य, जो हत्यारा बन गया है, अभागा, भाग्यहीन हो गया है। अशोक, ओ भिक्षुनी, इतनी जिम्मेदारी मैं नहीं सह सकूंगा। गायिका, सम्राट, इन रक्त की नदियों के पीछे, इस हाहाकार और अत्याचार के उस पार मैं एक नई दुनिया का स्वप्न देखती हूँ। कलिंग की उजड़ी हुई धरती में एक नई सृष्टि, यानी कि जो धर, जो धरती, जिस धरती पे आपने इतना हाहाकार मचाया है, उस धरती में भी मैं एक नई सृष्टि देख रही हूँ। आप भी देखिए सम्राट, उस ओर चिताओं के परे आहों के ऊपर देखिए ना। अशोक, लेकिन देवी मेरी लालसा, मेरी अतृप्त आकांक्षा मैं ना देख सकूंगा। नहीं। गायिका, क्यों नहीं सम्राट? आपकी लालसा, आपके अरमान, आपकी शक्ति, आपका प्यार, सब आज से उस अनोखे चित्र का निर्माण करेंगे। फिर कोशिश कीजिए, क्या आप उस स्वप्न को नहीं देख पाते?
अशोक, मैं कोशिश करूँगा देवी। गायिका, मैं देख रही हूँ सम्राट उज्जवल प्रभात, भगवान बुद्ध की करुणामयी किरणों से आलोकित प्रभात। गायिका कह रही है, मैं देख रही हूँ सम्राट, ये जो सुंदर सी सुबह हुई है, भगवान बुद्ध की करुणा दया वाली किरणें सब ओर से प्रकाश को क्या कर रही हैं, सुबह को आलोकित कर रही हैं, सुशोभित कर रही हैं। मैं देख रही हूँ भारत भूमि के कोने कोने में उनके पावन संदेश का प्रचार, आर्यवर्त के हर एक नगर में शिलालेख और स्तंभ, शिलालेख होते हैं जो जैसे पत्थरों पे कुछ लिखा होता है ना वैसे वाले, और स्तंभ देख रही हूँ। और मैं देख रही हूँ सदियों बाद संसार के हृदय मंदिर में अशोक की प्रतिमा, सच्चे धर्म के पुजारी की प्रतिमा रुककर मुझे निराश ना करेंगे सम्राट। अशोक विस्मित देख रहा हूँ देवी, हैरान होकर कह रहे हैं, मैं भी देख रहा हूँ, मेरी आत्मा धुल रही है, मेरा कलंक धुल रहा है, भिक्षुनी भिक्षुनी कैसा उज्जवल प्रभात है ये। निस्तब्धता, थोड़ा सा निस्तब्ध होकर अशोक, लेकिन लेकिन तुमने मुझे नया मार्ग दिखाया, कैसे इस एहसान को चुकाऊंगा। गायिका कह रही विश्व सेवा के द्वारा, जैसे आपने अभी नरसंहार किया, आपकी अभी मैंने आंखें खोली, तो आप विश्व सेवा कीजिए, परोपकार कीजिए। अशोक कह रहे अपनी सेवा का भी अवसर दो देवी। गायिका कह रही मेरी सेवा, भिक्षुणी की सेवा मानो याद आई हो, हाँ एक काम है। अशोक आतुर होकर, बड़े व्याकुल होकर कहते हैं, कहो। गायिका कह रही आप मेरे लिए एक भाई ला दीजिए, ला सकेंगे? अशोक विस्मित, भाई, हैरान होकर भाई। गायिका हाँ भाई, मेरा भी एक भाई था, परंतु वह कल आपके कलिंग युद्ध में मारा गया। अशोक मानो बिजली छू गई हो, सच बताओ तुम कौन हो? अब गायिका खोलेगी राज। गायिका कह रही थी कलिंग की राजकुमारी, अब एक भिक्षुनी हूँ। अशोक गिर पड़ता है घुटनों पर, अपने हाथों से मुंह ढकता हुआ। कलिंग की राजकुमारी, रुंध गले से, रुंधे हुए गले से, ओ मैं तुम्हारे भाई का हत्यारा हूँ, हत्यारा। गायिका नहीं सम्राट, आप ही मेरे भाई हैं। रुंधे गले से अशोक खड़ा होता है, मेरे भाई। अशोक मेरी बहन। गायिका कहो, गाकर कहो, जोर से कहो, बुद्धम शरणम गच्छामि, संगम शरणम गच्छामि, धम्मम शरणम गच्छामि। अशोक भी बोला बुद्धम शरणम गच्छामि, संगम शरणम गच्छामि, धम्मम शरणम गच्छामि, यानी कि बुद्ध की शरण लेता हूँ, संघ की शरण लेता हूँ और धर्म धर्म की शरण लेता हूँ। पर्दा गिरता है। यहीं पर जगदीश चंद्र माथुर जी माथुर जी द्वारा रचित कलिंग विजय पाठ होता है समाप्त। आई होप आपको ये पाठ समझ में आ गया होगा। तो आइए शब्द भंडार की तरफ आगे बढ़िए। शब्द भंडार में इन शब्दों के अर्थ को आपको याद करना है। नीचे मुहावरे लोकोक्तियाँ दे रखी हैं, इन मुहावरों से भी अवगत हो जाइएगा। इसके बाद अभ्यास प्रश्न पे हम ऑलरेडी पार्ट वन में पहला क्वेश्चन और दूसरा क्वेश्चन कर चुके हैं। आज मैं दीर्घ उत्तरीय से करवाऊंगी आपको। सम्राट अशोक अनमने क्यों थे और वे अपनी विजय पर, यानी कि जो जीत कर वो आए थे उस पर स्वाभाविक रूप से प्रसन्न क्यों थे? तो कलिंग विजय के बाद सम्राट का हृदय वैसे ही बेचैन था, क्योंकि कलिंग के राजकुमार उपेंद्र के मरते समय के शब्द उनके कानों में गूंज रहे थे।
और कलिंग के हज़ारों कैदियों के चित्र भी उनकी आंखों के सामने आ रहे थे। ये सारा दृश्य उन्हें जो था वो झकझोर रहा था, अनमने से बैठे थे, उदास से बैठे थे। कुमारी रेखा की आकांक्षा क्या थी? तो कुमारी रेखा की आकांक्षा थी वो पूरे भारतवर्ष की राजकुमारी बने। इसे पूरा करने के लिए उसने सम्राट अशोक को कलिंग को जीतने के लिए प्रेरित किया। क्या कारण था कुमारी रेखा गायिका के सच कहने पर उद्विग्न हो गई? गायिका ने कहा कि रेखा सम्राट अशोक से प्यार नहीं करती, वो केवल भारतवर्ष की राजकुमारी बनना चाहती है, सम्राज्ञी बनना चाहती है, इसलिए गायिका के मुख से सच्चाई सुनकर वो उद्विग्न हो गई। आशय स्पष्ट कीजिए। हिमालय के पाषाण हृदय में से शीतल नदियां बह निकलती है, यानी कि हिमालय की जो चट्टानें हैं उसमें से अनेक पवित्र नदियां निकलती हैं। जो अपने लिए जीते हैं वो दूसरों का पालन नहीं कर सकते, केवल दूसरों के दया के पात्र हो सकते हैं। तो इसका उत्तर भी आपको यहीं पर दे दिया गया है। आज इस मनोरम जगती तल पर एक पिशाच घूम रहा है, यानी कि युद्ध का पिशाच। युद्ध से तो कभी भी देश में शांति नहीं हो पाई। क्वेश्चन नंबर फाइव, सम्राट अशोक विजय प्राप्त करके भी हार क्यों गए? क्यों? क्योंकि सैकड़ों तड़पते मनुष्यों के बारे में जब वो बताती है गायिका, तो सम्राट को निर्दोष जनता की कराहती हुई आवाज़ों के बारे में सुनकर उनका जो हृदय परिवर्तन होता है, उन्हें एहसास होता है कि वो कलिंग को जीत कर भी हार गए हैं। सम्राट अशोक अकेले किस प्रकार रह गए? क्योंकि गायिका ने उन्हें एक सच्चाई से अवगत करवा दिया था कि ये आपकी जीत नहीं है। गायिका के सच्चाई कहने पे सम्राट अशोक का एहसास होता है वो अकेले रह गए हैं, उनके साथ कोई नहीं है। भाषा बोधन में क्वेश्चन नंबर टू, सम उपसर्ग लगाकर पांच शब्द लिखने हैं और उनके वाक्यों में प्रयोग करने हैं। तो ये आपको शब्द जो हैं लगाकर दे दिए गए हैं। आप संहार है, संरक्षक है, उसी प्रकार से आगे आपको मिलेंगे वर्ड्स संविधान, संबोधन, संतोष, ठीक है। तो वाक्य भी आपको बनाकर दे दिए हैं। आगे देखते हैं, नेक्स्ट है आपके सामने, निम्नलिखित वाक्य पढ़िए और अंतर समझिए। संगीत में केवल स्वर ही तो नहीं होता, यानी कि जीवन में केवल पैसा ही सब कुछ नहीं होता। उसी प्रकार से दूसरा वाक्य बनाना है कि जीवन में पैसा ही सब कुछ हो सकता है। इसी प्रकार यहाँ पर कलिंग विजय है, कलिंग की विजय तत्पुरुष समास हो गया आपका। राज कुटुंब, यहाँ पर ये ऐसे नहीं लिखेंगे, आप लिखेंगे राजा का कुटुंब, ओके। जिस प्रकार आपने कलिंग की विजय लिखी, इसी प्रकार यहाँ पर राजा का कुटुंब लिखेंगे और बस यहाँ पर तत्पुरुष समास कर देंगे, इसे हटा दीजिए आप, तत्पुरुष समास और राजा का कुटुंब लिखेंगे विग्रह में, ये नहीं है। नारी शक्ति, नारी रूपी शक्ति, कर्मधारय, मानव रक्त, मानव का रक्त, तत्पुरुष समास, शत्रु कन्या, हरा भरा, बंदी गृह और भुजबल, इसी प्रकार से सारे यहाँ पर आपको मिल गए। आगे बढ़ते हैं। ताकतवर के मायने अत्याचार करना नहीं है, तो आपको उदाहरण को देखकर ही चेंज करना था, तो ताकतवर अत्याचार का नाम नहीं है, दयालुता दब्बूपन का नाम नहीं है, सज्जनता झुकने का नाम नहीं है। यहाँ पे चैप्टर हुआ फिनिश। जल्द ही मिलते हैं चैप्टर सूखे सुमन से कविता लेकर। आपकी अध्यापिका जल्दी ही महादेवी वर्मा की इस कविता से आपको परिचित करवाएंगी। तब तक आप सात चैप्टर पढ़िए और एग्जाम की तैयारी कीजिए। All the best for your exam. Video like कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा दोस्तों के साथ। Till then, good bye.